फाधिल का देवेच सरदी तो बक्षिया नू बचाउने लई डॉक्टर रेनू तुडिया ने कीता परियाष बनाया बर्ड हाउस अते कीता दानापानी दा इंतरजाम फादिल का देविच नव दीवन ओस्पिटल दी संचाल का डॉक्टर रेनो तुडिया वलों अपने हस्पिताल देविच बर्ड्स नू सर्दी तो बचाऊंदे उदेश्या देविच बर्ड हाउस दी स्थापना कीती गई है उनना वलों हस्ताल दे एक दिवार दे बर्ड हाउस बनवाया गया है अते उनना दे दाना पाने दा इंतजाम वी कीता गया है डॉक्टर रेनु तूडिया दे नाल उना दे पती जलालाबाद मारकिट कमेटी दे सापका चेरमेन कवल तूडिया भी दे रहन उनना वलों बर्डस दे लई ताना पानी दा इंतजाम करनंदे नाल नाल सर्थी तो बर्डस दू बचाऊंदे लई बर्ड हाउस दा निर्माण वी कीता गया है जिस्टे वेच बर्डस लाके रहन आपनी आदे हैं वादिल का दे सलेब शार दोर दे बने हस्पिताल दे विट ए हाउस बनाया गया है अते लोंका वलो और ना दे कीते के इस पर्यास्ती परचंसा भी कीती जारी है जो आपके उस्ती उप्रालाइक गया है पक्षिव के लिए इस क्या मन में क्या विचार आए अचे ऐसे है अभी भयंकर शीट लहर चल रही है तो शीट लेहर में हम लोग हुमन बेंग्स बाहर निकलते हैं तो कई कपड़े पैनते हैं तीन तीन चार्चार लेर्स कपड़ों की पैनी होती है और फिर भी हम ठीठूर रहे हैं और मेरे मन में यह आया कि क्यों ना पक्षिव के ल उनके लिए दाना कुछ एक सावशुत्री जगा पर होना चाहिए और मैंने यह सोचा कि ये निष्वार्त शेवा है इस निष्वार्त सेवह को जरूर हमें कायम करना चाहिए इनके लिए चोटा सा बर्ड हाूस बनाया है जिसमें कि उनको ठंड ना लगे और अंदर वो प् और साथ में वो अपना दाना भी खाएं और पानी भी पियें। सिरफ निस्वार्थ सिवा को मन में रखते हुए हमने जी उप्रा लगें।